दोस्तों, आज मैं आपको व्हाट्सएप में आए पाँच न्यू अपडेट्स के बारे में बताऊँगा। ये सभी अपडेट्स व्हाट्सएप के नॉर्मल वर्जन में रिलीज हो गए हैं। हेलो दोस्त दोस्तों सबसे पहले आपको जाना है प्ले स्टोर में और अपने व्हाट्सएप को अपडेट कर लेना है और आपको यहाँ पर किसी बंदे की चैट को ओपन करके अटैचमेंट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ पर दोस्तों आपको एक ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा डॉक्यूमेंट, आपको डॉक्यूमेंट पर क्लिक करना है और यहाँ से दोस्तों आपको कोई डॉक्यूमेंट फाइल को सेलेक्ट कर लेना है कुछ इस तरह से। जैसे ही आप डॉक्यूमेंट फाइल सेलेक्ट करेंगे तो दोस्तों आपको यहाँ पर व्हाट्सएप का न्यू अपडेट देखने के लिए मिल जाएगा ऐड ए कैप्शन। जैसे कि आप देख सकते हैं ओल्ड वर्जन में दोस्तों क्या होता था, जब भी हम कोई डॉक्यूमेंट फाइल सेंड करते थे व्हाट्सएप पर तो हमें कैप्शन ऐड करने का ऑप्शन नहीं मिलता था। लेकिन दोस्तों न्यू अपडेट आने के बाद अगर आप कोई भी डॉक्यूमेंट फाइल सेंड करते हैं व्हाट्सएप पर तो दोस्तों आपको जो है कैप्शन ऐड करने का ऑप्शन मिलेगा। यहां पर मैंने कैप्शन ऐड किया और यहां पर मैंने डॉक्यूमेंट फाइल को सेंड किया तो आप देख सकते हैं डॉक्यूमेंट फाइल के साथ में यहां पर कैप्शन भी सेंड हो चुका है। अब इससे दोस्तों आपका फायदा यह होगा कि सामने वाले को यह भी पता चलेगा कि डॉक्यूमेंट फाइल के अंदर आपने कौन सी फाइल सेंड की है, उसका नेम आप उसको यहां पर दिखाई देगा। इसके बाद दोस्तों अगर आपको फ्यूचर में कभी भी किसी इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट फाइल की जरूरत पड़ जाती है तो उसका नाम लिखकर आप यहां पर सर्च कर सकते हैं तो वो फाइल आपको फौरन मिल जाएगी। जैसे कि आप देख सकते हैं यहां पर ये फाइल मुझे फौरन मिल गई। तो इस तरह से दोस्तों आपको पहले अपडेट का फायदा मिलने वाला है। अब दोस्तों बात करते हैं दूसरे अपडेट की। तो आपको थ्री डॉट पर क्लिक करना है, सेटिंग्स पर क्लिक करना है, यहां पर आपको स्टोरेज एंड डेटा पर क्लिक करना है, यहां पर आपको सबसे नीचे आना है तो यहां आपको व्हाट्सएप का न्यू अपडेट देखने के लिए मिलेगा प्रॉक्सी सेटिंग्स, आपको इसे ओपन करना है। अब मैं आपको बता देता हूं कि प्रॉक्सी सेटिंग्स का काम क्या है। दोस्तों मान लीजिए आप कोई ऐसी कंट्री में जाते हैं या फिर कोई ऐसी कंट्री में रहते हैं जहां पर व्हाट्सएप को बैन कर दिया गया है, व्हाट्सएप को ब्लॉक कर दिया गया है, तो ऐसे में दोस्तों आप व्हाट्सएप के सर्वर से कनेक्ट करके व्हाट्सएप को तो यूज नहीं कर पाएंगे। तो उस केस में दोस्तों आप प्रॉक्सी सर्वर की मदद से अपने व्हाट्सएप को कनेक्ट करके व्हाट्सएप यूज कर सकते हैं। अब प्रॉक्सी सर्वर आपको मिलेंगे कहां पर? दोस्तों प्रॉक्सी सर्वर आपको कई सारी वेबसाइट पर देखने के लिए मिल जाएंगे, कुछ फ्री होते हैं कुछ पेड होते हैं। अगर आप गूगल में जाएंगे और सर्च करेंगे प्रॉक्सी सर्वर फ्री लिस्ट तो आपको कई सारे प्रॉक्सी एड्रेस देखने के लिए मिल जाएंगे। इन नंबर को दोस्तों आपको यहां पर ऐड करना होगा, ये सेटिंग ऑन करना है, सेट प्रॉक्सी पर क्लिक करके प्रॉक्सी सर्वर का जो एड्रेस है वो आपको यहां पर डालना है और सेव कर देना है। इसके बाद क्या होगा, आपका जो व्हाट्सएप है प्रॉक्सी सर्वर से कनेक्ट हो जाएगा और आप व्हाट्सएप को आसानी से यूज कर पाएंगे। फिलहाल दोस्तों हम रहते हैं इंडिया में, व्हाट्सएप इंडिया में बैन नहीं है, व्हाट्सएप आसानी से अच्छी तरह से वर्क करता है। तो ऐसे में दोस्तों इस सेटिंग को हमें यूज करने की कोई भी जरूरत नहीं है। फिर भी दोस्तों अगर आप इस सेटिंग को यूज करके प्रॉक्सी सर्वर के जरिए व्हाट्सएप को कनेक्ट करते हैं तो दोस्तों आपको कुछ बातों का ध्यान रखना होगा। अगर आप कोई भी प्रॉक्सी सर्वर से कनेक्ट करके व्हाट्सएप को यूज करते हैं तो जो प्रॉक्सी प्रोवाइडर है उनके पास जो है आपका आईपी एड्रेस चला जाएगा। जी हां दोस्तों, आईपी एड्रेस क्या होता है, जो हमारे मोबाइल का एड्रेस होता है जिससे हमें कोई भी ट्रैक कर सकता है। और दूसरी बात दोस्तों, अगर आप प्रॉक्सी सर्वर से कनेक्ट करके व्हाट्सएप पर चैट वगैरह करेंगे तो आपकी जो चैट होगी वो दोस्तों एंड टू एंड इंक्रिप्टेड होगी, आपकी प्राइवेसी पर कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो यार वीडियो को लाइक जरूर कर देना और ऐसी ही वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन को दबाकर ऑल पर सेट जरूर करना। अब दोस्तों बात करते हैं तीसरे अपडेट की। तो आपको स्टेटस वाले सेक्शन में आना है। स्टेटस वाले सेक्शन में दोस्तों नीचे में हमें यहाँ पर एक कैमरे का बटन देखने के लिए मिलता है। अगर हमें डायरेक्ट कोई फोटो क्लिक करके स्टेटस पर लगाना है या डायरेक्ट कैमरे से कोई वीडियो रिकॉर्ड करके स्टेटस पर लगाना है तो यहाँ पर हम कैमरे के बटन पर क्लिक करते हैं। अब यहाँ पर हमें दोस्तों व्हाट्सएप का न्यू अपडेट देखने के लिए मिल जाएगा। पहले दोस्तों यहाँ पर कैमरे का सिर्फ एक ही बटन हमें मिलता था, फोटो वाला। हम वन क्लिक में फोटो क्लिक कर सकते थे, ठीक है, और हम यहाँ पर कैमरे बटन पर लॉन्ग प्रेस करते थे तो वीडियो रिकॉर्ड होता था। जैसे कि आप देख सकते हैं वीडियो रिकॉर्ड हो रहा है, लेकिन वीडियो रिकॉर्डिंग के लिए दोस्तों हमें इस तरह से कैमरे के बटन पर लॉन्ग प्रेस करना होता था। लेकिन दोस्तों अब न्यू अपडेट आने के बाद आपको यहाँ पर वीडियो वाला सेक्शन अलग से देखने के लिए मिल जाएगा। आप देख सकते हैं वीडियो वाले सेक्शन पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर दोस्तों आपको वीडियो का बटन देखने के लिए मिलेगा। एक क्लिक में जो है आपकी वीडियो रिकॉर्ड होना शुरू हो जाएगी। आप देख सकते हैं वीडियो रिकॉर्ड हो रहा है। अब हमें यहाँ पर कैमरे के बटन पर लॉन्ग प्रेस करके रखने की जरूरत नहीं है, स्टॉप करना है। इस तरह से आप स्टॉप कर सकते हैं। अब आप वीडियो को स्टेटस पर लगा सकते हैं। तो यह है दोस्तों व्हाट्सएप का तीसरा अपडेट। यहां पर आपको फोटो वीडियो वाले सेक्शन अलग-अलग देखने के लिए मिल जाएंगे। अब दोस्तों बात करते हैं चौथे अपडेट की। तो चौथे अपडेट की मदद से आप किसी भी ग्रुप में या किसी भी इंडिविजुअल बंदे को एक साथ 100 फोटो सेंड कर सकते हैं, एक साथ 100 वीडियो सेंड कर सकते हैं। जी हां दोस्तों, व्हाट्सएप के अंदर पहले ये फीचर नहीं था, जैसे कि यहां पर मैं आपको दिखा देता हूं। जैसे कि मान लीजिए मुझे अपने किसी दोस्त को 100 फोटो, 50 फोटो या 60 फोटो सेंड करना है, तो इस तरह से दोस्तों सिर्फ 30 ही फोटो सेलेक्ट होती थी। एक साथ एक क्लिक में सिर्फ 30 ही फोटो सेंड होती थी पहले। लेकिन अब न्यू अपडेट आ चुका है। न्यू अपडेट आने के बाद आप इस तरह से सेलेक्ट करके एक साथ 100 फोटो या 100 वीडियो सेंड कर सकते हैं। ये व्हाट्सएप का है चौथा अपडेट। आप इस तरह से व्हाट्सएप के अंदर भी फोटो सेलेक्ट कर सकते हैं या फिर गैलरी में फोटो सेलेक्ट करके व्हाट्सएप पर भी शेयर कर सकते हैं। अगर दोस्तों आपने यहां तक इस वीडियो को देख लिया है तो अभी वीडियो को स्टॉप करो, कमेंट बॉक्स में जाकर लिख दो वेरी नाइस, एक कमेंट जरूर कर देना। अब दोस्तों बात करते हैं आखिरी अपडेट की। तो अगर आपने व्हाट्सएप पर कोई ग्रुप क्रिएट किया है या फिर आप किसी ग्रुप के एडमिन है तो दोस्तों अब आप ग्रुप के टाइटल के अंदर लॉन्ग टाइटल लिख सकते हैं। पहले दोस्तों हमें ग्रुप के टाइटल के अंदर सिर्फ 30 वर्ड लिखने का ऑप्शन मिलता था, 30 वर्ड से ज्यादा हम टाइटल नहीं लिख सकते थे। लेकिन दोस्तों न्यू अपडेट आ गया है। न्यू अपडेट आने के बाद आप व्हाट्सएप ग्रुप का लॉन्ग टाइटल लिख सकते हैं। तकरीबन आपको यहां पर 90 वर्ड लिखने का जो है ऑप्शन मिल जाता है, जैसे कि आप देख सकते हैं। इसी तरह से दोस्तों आप अगर व्हाट्सएप ग्रुप का जो डिस्क्रिप्शन होता है उस डिस्क्रिप्शन में अगर आप लॉन्ग डिस्क्रिप्शन लिखना चाहते हैं तो वो भी आप लिख सकते हैं। डिस्क्रिप्शन की जो लिमिट है वो भी बढ़ा दी गई है, तकरीबन आप 2000 प्लस वर्ड लिख सकते हैं व्हाट्सएप ग्रुप के डिस्क्रिप्शन में। तो ये तो दोस्तों व्हाट्सएप के 5 न्यू अपडेट्स। अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया है तो सबसे पहले इस वीडियो को शेयर कर दो, चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लो।